तो मैं हमारे साथ मौचूद, मैं हूं संजे बैनर जी, खृपार शंकर जी स्वागत आपका इस बड़े मुकाबले में अनेवास संजे, बिल्कुल ये बहुत ही बड़ा मुकाबला है, अलाकि पहला मुकाबला, कनेड़ा की पहलवान को विनेश ने चितपट के अदार पर जीता था, और ये दूसरा मुकाबला है, उनके बाद एक और खिलाडी रे जाएगी स्री लंका की, और इन तीनों पहलवा और अब यहां पर कट्रिकेशन के पाइंट के अधार पर ही रेंकिंग निर्दारी थोगी, तो निशित रुप से विनेश चाहेगी कि ये मुकाबला भी चपट के अधार पर या तकनीकी शेष्टा के अधार पर जीते, ज्यादा से ज्यादा अंकर जीत करके विपक्षी प अब आफ में दिखाई दे रही है, अच्छी पकड़ बनाने की कोशिश, लेकिन अधे कुए प्रोई का जो टेफेंस है, वो भी अच्छा है, एक पैर उनका विनेश ये बिल्कुल जबर्दस पकड़ बनाना, दो हजार अठारा क्या, दो हजार बाइस भी उनके लिए गोल का, बिल्कुल संजे अंकुष लगा दिया है, ब्लॉकर है, वो बेहत एहम होंगे, नौडिक सिस्टम के मकाबलों में, और ये अचानट नीचे गई, पैरों की तलाश में, यहाँ पर अवे कुरोई, जो के नाइचीरिया की पहलबान है, लेकिन एक बार फिर रेफ्री का इ और पहला दोर अब बिल्कुल समापती की कगार पर पहुच चुका है, उटर की आवाज, देखे किस तरह तागत को डैवेट किया है, नाइजिरेन रसलर पैरों में टेक कर रही थी, तागत लगा रही थी और वहीं से अचाना, कितना सुन्दर ये द्रश्य देखने को मिला है, पलक छपकते ही पीट की तरफ गुमा दिया, दो अंकर जित किये हैं, हलाकि दो अंक पहले थे, चार शुन्ने पर मुकाबला पहुचा दिया है, ये तीन मिनिट निर्धारित करेगा कि विनेश आखिर नैजिरेन रसलर्स को कहां पहुचाती है, दूसरे दौर की गरतन के पास हाथ लगा करके थोड़ा सा जटका मारने की कोशिश ताके पकड़ बन सके, और वही कोशिश एक बार पे अधे कुरोय ने की पैरों पर चली गई, बढ़िया पकड़ बनाई है, अधे कुरोय ने, लेकर क्या वो विनेश को पलट पाएंगी, विनेश यहाँ दिफेंस करती हुई, और ये रिवर्सल विनेश अब उपर है, बहुती जबरनस तरीके से दो पॉइंट और विनेश को मिले, 6-0 की अब उनकी लीड हो गई है, वो पूरी कोशिश कर रही है कि इस मुकाबले को, चित्त करके जीतने, दोनों कंधे अगर मैट पर लग गए, तो ये मुकाबला उसी लम्हे में सवाब्त हो जाएगा, और क्लासिफिकेशन पॉइंट एक बार फिर पूरे में जाएंगे विनेश मोगाट को, और संजय मैं तो समस्ता हूँ, इस मुकाबले को सवाब्त करते ही, विनेश का गोल मेडल भी पक्का हो जाएगा, एक प्रिलंका के पहलवान के साथ खेलने की, और वो भी खेलने के बाद विनेश जीते की, निशित रूप से, लेकिन यहाँ पर पूरा दम खम लगाती हुई, अपनी जान को बचाने के फिराक में है, नैजीरियन रसलर, लेकिन विनेश ने बिलकुल जैसे शेर, हीरन को पकड लेता है, अपने मूँ के जबडे से, वो हिलने नहीं देता है, वो ही नजारा यहाँ देखने को मिल रहा है, देज सासे चल रही है यहाँ पर अदे कुरोय की, लेकिन वो भी पूरी तरह से दम को बादे हुए हैं, और विनेश की पूरी कोशिश है कि उनके शोल्डर्स को अगर एक जटका लग गया, एक पल के लिए अदे कुरोय अगर हार मान गई, तो तुरंट दोनों कंधे मैट पर लग जाएंगे, छेशुन से आगे हैं, चित्त करके इस मुखाबले को जीत जाएंगी और संजेत देखिए विनेश को जल्दबाजी नहीं कर रही है, विनेश को पता है कि इस डेंजर पोजीशन में, इस पीट की पोजीशन में, जहां पर पीट की तरफ देंजर है, इस पोजीशन में चाहे पूरा समय भी समाफ्त हो जाए, रेफरी मेट चेर्मेन नियमो के अ तक अपनी इस पकड़ को मजबूत बना रख सकेंगी लगातार अपना दमाव बढ़ा रही है विनेश लेकिन इस दाओं में कम सवाव मिनिट निकाल दिये इन दोनों में बिल्कुल वो भी चित नहीं करना चाहती है और वो भी चित होना नहीं चाहती है एसा सीन लग रहा है हो गई होगी क्लिक बिल्कुल से बढ़िया नजारा कहां मिलता है और आपने शेर और हिरन की जो बात कहीं तकरीवन वो नजारा देखने में लगातार उनके चेहरे पर एक बेवसी निराशा हताशा सब कुछ दिख रहा है और विनेश उनके चेहरों को दिख रही है उनकी आगों को देख रही है कि तुम कम हार मानोगी 15 से कंट का वक्त और और यह जाते जाते प्रयास विनेश फोगाट के उन्होंने अपने पूरी ताकत लगा करके चित्त करने की कोशिच की है लेकर अब वक्त इजाज़त नहीं दे रहा पाच से कंट से कम का वक्त बाकी है वि जीते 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 तबाल कर दिया अखरी लबहों में विकुल यह पर यह मुकाबला बहुत ही आसानी से निष्टो नाभूत कर दिया है नाजी रेंड रस्लास को जिस तरह से विक्टी में आपने देखा होगा विनेश तरह में पर हात मारा और हात को उपर उठाया यह खु घर टक्रिया नाब का दिया रखर हम के लाग हुआ है पूआ के लिएको